असलाम लेक्म स्टूडेंट्स वेलकम बैक अगेन मैं मुहमद रुकास हूँ आपका केमिस्ट्री टीचर और दिस इस यूर चैनल MWS आपकेमिस्ट्री हमारा आज का तीसरा लेक्शर है अरोमेटिक हर्डोकार्बन यह निके बैंजीन के स्ट्रक्चर पर तो प्रीविएस टूल एक्शर में हमने सीखा बैंजीन कैसे डिसकवर हुई कैसे उसका स्ट्रेश चैनल रूल आउट किया गया फिर हमने देखा कियो ने जो cyclic structure दिया बेंजीन के लिए जो hexagonal, regular, planar और with alternate three single and double bonds के साथ था वो किस तरह से justify हुआ with the help of different evidences So, इस lecture में एक तो हम x-ray study of benzene ये देखेंगे उसके साथ हम देखेंगे वो कौन से objections से जो keqeule के बनाए हुए structure पर लगाएगे and then हम देखेंगे फिर हम उसमें कैसे modification करेंगे on the basis of valence bond theory and molecular orbital theory यनी molecular orbital treatment of benzene करेंगे ये वाला long question है ये दोनों short question में बहुत ज़्यादा important है ठीक हो गया? तो आईए इसको देख लेते हैं सबसे पहरे हम देखेंगे x-ray study of benzene after the discovery of x-rays you know हमारे लिए compounds को analyze करना उनकी bond lens को, उनके bond angles को उनके structure को analyze करना निस्पतन असान हो गया तो 1913 और 14 में ये x-rays जो थी वो इनको सही से comprehensive way से study किया गया लेकिन ये 1890 में discover हो चुकी हुई थी ठीक है? तो first year में ये चीज़ें जान चुके हैं तो आब हम देखते हैं x-ray analysis हमें क्या बताती है देखो x-ray study हमें एक तो ये बात बताती है कि benzene is cyclic hexagonal hexagonal है hexagonal है तो mean cyclic है तो इस लिए हाद से तो बात बिल्कुल कैक्यूल की ठीक थीक थाबत हुई कि benzene hexagonal cyclic है ठीक हो गया? फिर benzene planar है planar है means 120 degree angle के साथ है एक ही plane में है carbon to carbon जो bond angle है 120 degree के होंगे planar है और regular है ये देखें कितनी important बाते है कि वो ही बाते हैं जो कैक्यूल ने की थी वो यहाँ से थाबत हो रही है और और इसे क्या बता चला जो carbon to carbon bond length है benzene के अंदर ये सारे atoms की equal होगी अगर regular है तो obviously ये सब की equal होगी और ये है 1.397 angstrom and you know 1 angstrom is equal to 10 is to power minus 10 meter and carbon to hydrogen जो bond length है वो है 1.09 angstrom in all carbon to hydrogen bond lengths तो अच्छा एक और मज़ेगी मैं आपको बात बताता हूँ जो x-ray analysis है ना हमारा उसमें हम double, triple या single bond को नहीं identify गर पाते होते हैं हम bond length को identify करते हैं मतब carbon to carbon bond length जो होती है अगर वो 1.54 angstrom या 154 picometer के roundabout आजे दोनों एक ही बात है 1.54 angstrom या 154 picometer तो हम कहते हैं कि हमारे पास 2 carbon atoms के दिरमा सिंगल bond होगा और अगर यही bond length 1.34 angstrom आए तो हम कहते हैं double bond होगा और अगर हम कहें कि यही bond length 1.20 angstrom आए तो फिर हमारा triple bond होगा क्योंकि triple bond सबसे shorter bond length के साथ होता है तो यहाँ भी आप चेक करो this bond length is very close to 1.34 angstrom it clearly means there must yes, carbon to carbon double bond like nature जो कैक्यूल हमें कहता है कि alternate 3 double and triple bond होगा यहाँ भी हम ऐसा कुछ नहीं कहेंगे मैं आपको बता चुक हूँ कि X-ray analysis ने हमें यह नहीं बताना कितने single हैं, कितने double bond हैं उसने सारी हमें bond length sequel बता दी है तो इस बास से तो regular होना बेंजीन का ठहर गया, ठीक है अब यह एक्सरे analysis वाला आपने structure, अक्सरे स्टूडेंट से गलत बना देते है यह आपने hexagonal बनाना है याद रहे, जब आप यह hexagonal बनाओगे, तो आपने हर hexagon के हर corner पे एक carbon atom शोग करना यहाँ पे भी, यहाँ पे भी यहाँ, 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 और फिर यहाँ, ठीक है, यह मैं देखो, carbon बना रहा हूँ और यह जो carbon to carbon each carbon to carbon जो bond length है वो है equal 1.397 angstrom और carbon to hydrogen bond length कम होती है, due to electron activity difference between carbon and hydrogen, वो कम होगी, और वो है 1.09 angstrom और यह चीज़ benzene को regular बनाती, और यहाँ पे जो carbon to carbon bond angle है वो बनता है 120 degree, सही है, और यह है 1.09 angstrom carbon to hydrogen bond length, और carbon to carbon है 1.397 angstrom, यह carbon to carbon bond length होगी, so यह structure आपने बनाना है, जब पेपर में आया आपको question, आपने इसमें double bond वगेरा शोर नहीं करने, ना ही इसमें कोई circle लगाना है तो यहाँ से काफी कुछ clear हो गया, कि कैक्यूल के मताबिक hexagonal थी, तो actual structure भी hexagonal ही होता है, cyclic है planar है, 120 degree angle के साथ थाबत होगा है, regular है, और carbon to carbon और carbon to hydrogen, जो bond lengths हैं, वो सारे carbon to hydrogen और carbon to carbon equal है, तो यह इसकी regularity का सबूत है, लेकिन यहाँ वे यह बात बिलकुल नहीं है, कि carbon में, अगर एक double bond है carbon to carbon, फिर single होगा, alternate single and double bond वाली condition नहीं है, clear, अब अब objections क्या हुए, अब देखो, बेंजीन का जो हमारे पास formula है, वो है C6, H6, इसे एक बात तो बहुत ज्यादा clear है, कि बेंजीन is highly unsaturated, highly, highly unsaturated, यह बात तो अब बिलकुल clear हो गई है, पहले भी थी, अब भी clear है, कि बेंजीन का जो formula है, यह हमें बताता है कि बेंजीन is highly unsaturated अब देखो, क्यक्यूल यह कहता है कि जो उसने बेंजीन बना दी है, जिसमें double bond भी हैं, single bond भी हैं, double हैं, single हैं, इस तरह से करके सिलसला चल रहा है, अगर हम क्यक्यूल क्योंकि बेंजीन ही को असल बेंजीन मानने, तो क्या होगा बेंजीन, क्योंकि highly unsaturated है उसमें double bonds भी है, according to कैक्यूल, there are three double bonds in बेंजीन, according to कैक्यूल आइम से, तो फिर हमारे पास बेंजीन को सिरफ addition reactions देने चाहिए हैंना, लेकिन असल बेंजीन addition reactions में reluctant होती है यानि थोड़े कम reaction शो करती है addition reactions यहां पर क्या होते है reluctant होते है reluctant होते है reluctantly जो बेंजीन है वो क्या करती है yes, addition reaction शो करती है लेकिन readily क्या देती है substitution reaction तो यह बड़ी अजीब बात है कि बेंजीन जो है, वो readily substitution reaction तो देती है है ना तो addition reaction में वो reluctant show करती है मतलब कम reaction वो show करती है तो ये जो बात है ना ये हजम नहीं हो रही है अगर बेंजीन according to calculate there are three double bonds alternative भी फिर बेंजीन को सिरफ addition reaction देने चाहिए उसको substitution की तरफ आना ही नहीं चाहिए और यहां पर तो सारा scene यह उल्टा हो रहा है कि बेंजीन undergoes substitution reaction more readily as compared to that of addition reactions so there is problem in the structure of benzine moreover इसमें मैं एक चीज़ और भी add कर देता हूँ देखो जो केमनोफोर है potassium per manganate जो है यहां पे वो वो अभी भी जो oxidation है वो तो बेंजीन की नहीं कर पा रहा यानि असल बेंजीन जो है वो केमनोफोर के presence में oxidize नहीं हो रही हलाके कैक्यूल कहता है there are three double bonds in benzine alternatively तो अगर कैक्यूल की बात को मान के चला जाए तो केमनोफोर must oxidize the benzine but actually it doesn't happen तो यह अब हमारे लिए problem बन गई तो यह objections से और भी objections हम लगा सकते हैं कैक्यूल पर और वो advanced level पर जाके अगर मैं बात करूँ तो वो मैं कह सकता हूँ लेकिन चले थोड़ा सा उसके बारे में बता ज़ता हूँ like अगर हम कहें के दो subsequent लगे हैं benzine ring में ऐसे x और y तो दूसरा यह हो सकता है कि possibly यह subsequent ऐसे लगे हो x और y अब दोनों ही one two position पे हैं अगर आप देखें यहां x और y के दरम्यान single bond आ रहा है और यहां x और y के दरम्यान double bond आ रहा है तो इस चीज़ को भी कैक्यूल elaborate नहीं कर पा रहा था तो इसने कहा कि यह दोनों जो हैं वो equilibrium में होते हैं यह जो चीज़ अभी मैंने बताई है यह FSC लेवल पे तो नहीं है लेकिन advanced लेवल पे यह बताया जाता है तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए एक बात तो clearly समझा आगी के कैक्यूल की benzene जो है वो असल benzene के बहुत ज़्यादा करीब है लेकिन यहां पर जो problems हैं वो आपके सामने हैं तो इसलिए इस problem को resolve करने के लिए हम देखेंगे molecular orbital treatment of benzene अगर आपको habitization concept पता है अब देखो यह मैंने बताया very important short question है यह paper में short question आता है और यह भी very important short question है यह वाला और जो अभी मैं आपको करवाने लगाँ यह long है बहुत important ठीक है important long है very important long question तो इसको आप कैसे cover करोगे theory आपके पास बहुत जादा बन सकती है लेकिन जो main चीज़े हैं वो आपने लिखनी कुछ चीज़े book में skip की गई है मैं उसमें add करूंगा वो आप में ज़रूर लिखनी है अब देखो हमारे पास benzyne में carbon हैं तो हम carbon को पहले लिखते हैं यहाँ पे hybridization शोग करने के लिए तो carbon का atomic number होता है 6 तो हमारे पास यह मैंने कैसे बना दी ऐसे carbon लिखें यहाँ पे 6 लिखें 1s2 2s2 I really hope कि आपको configuration का पता है आपको hybridization आती है तो 2py 1 and 2pz 0 this is called the ground state of carbon atom and if we write its excited state तो वो हमारे पास बनेगी 1s2 2s1 2px 1 2py 1 and 2pz there is also 1 so this is called the excited state of carbon atom अब you can see कि यहाँ पे अगर हम hybridization की तरफ जाएं तो हमें benzene में sp2 hybridization को suggest करना पड़ेगा because there is bond length between 2 carbon atom is 1.397 angstrom which is nearly equal to that of 1.34 angstrom अब देखो अगर 1.34 angstrom हो तो हम sp2 hybridization को consider करते हैं देखो x-ray analysis में बहुत लादा help करती है hybridization state को समझने में अगर तो हमारे पास इस range में carbon carbon bond length हा रही हो तो हम suggest करते हैं there is sp2 hybridization between carbon atoms तो this is the very close bond length है ना जो बेंजीन में carbon to carbon आई to this bond length that is why we will consider sp2 hybridization I really hope you got my point है ना so यहां पे जो हमारे पास hybridization है वो होगी sp2 sp2 hybridization according to this sp2 hybridization three orbitals of the carbon atom must overlap and form a set of hybridized orbitals वो कौन कौन से होंगे this will 2s, 2px and 2py so there are one electron in each so one, one and one so we named them sp2, sp2, sp2 instead of 2s, 2px, 2py so we can write यहां पे 3sp2 हमारे पास बने हैं और एक जो orbital रहा वो रहा unhabidized वो कौन सा है, 2pz yes, it also has one electron और इसको हम क्या बोरेंगे unhabidized hybridized ठीक है, तो यह unhabidized एक orbital रहा benzene के carbon के अंदर हर carbon के अंदर 6 carbon है, there are 6 carbon in benzene तो हम बनाते हैं, देखो अब आप कैसे बनाओगे, वो दरा देख लो एक carbon आप यहां शो करो, इसके बिलकुल यहां पे भी एक carbon ऐसे शो कर लो clear है, बास समझ जा रही न फिर चलो थोड़ी सी space होड़ दे लो यहां ऐसे कर लो और यहां पे आपके पास 1 और यह 2 इनके बिलकुल नीचे यहां पे सीध में यहां पे कर लो, 1 very well कि इस तरह की हमारे पास planar shape आती है sp2 habidization में, हर carbon के साथ एक एक electron होगा और एक unhabidized orbital होगा जो हम बाद में बनाएंगे है ना, so these are sp2 habidized orbital with 120 degree of angle, जो कि शो करती है कि यह planar है, यह देखो यह सारी help हमें कहां से मिल रही है किदर गया इसमें, यह देखो x-ray analysis से, तो x-ray analysis नहीं बताया कि 120 degree तो it means planar है और इन सब के तीनों के नाम sp2, sp2 और यहां पे भी sp2 है, तो it means हर carbon के तीन lobes बनेंगे यहां पे तीन lobes, तो कैसे बनेंगे देखो इसके मैं बनाता हूँ पहले यह एक हो गया इसका यह इसका दूसरा हो गया और यह इसका आप तीसरा बना लो clear? इसमें एक electron है इसमें एक है और इसमें भी एक है फिर आप इसका बनाओगे इसका यह एक, है ना यह दो, और यह इस तरफ carbon की तरफ तीन, तो यहां पे भी एक electron है, यहां पर भी है, इसका भी बनाएं एक, यह दो, और इस carbon की तरफ तीन, तो सब में एक एक electron है, तो यहां पर electron paired होना शुरू हो गे देखो, यह paired हो रहे हैं, जहां carbon, carbon overlapping हो रही है, और यहां पर भी ऐसे paired, यह, तो हर carbon के आपने तीन, तीन orbital's हो हैं, वो बनाने, यह habita option होता है, advance में जाके आप चेक कर सकते हैं, वीडियो quality को आप बेहतर बना सकते हैं, अब यह देखें, यहां पर भी मैंने ऐसे किया, यह carbon रह गया, तो इसका यह overlap कर गया, इधर से यह कर गया, तो हर carbon का sp2 orbital, दूसरे carbon के sp2 orbital से sigma overlapping शो कर रहे हैं, so this is the sigma overlapping, और यह कितनी है, yes, शाबाश, एक, दो, तीन, चार, पांच, और यह 6, so there are six sigma bonds, हाँ जी, यह six sigma bonds है, यह line थोड़ी टेड़ी होगी, चलो मैं सीदी कर लें तो, ऐसे करके, six sigma bonds जो हमारे पास बने हैं, वो carbon to carbon है, और यह sp2 और sp2 overlapping से बने हैं, अब यह यहाँ पर याद रहे, अच्छा, यही ति 1 का, कौन सा बहला, yes, 1s orbital, मैं यहाँ पर न, overlapping की वो, लिख भी देता हूँ, type जो भी हुई है, यहाँ पर भी, और यहाँ पर भी, अब यह जो overlapping हुई थी, यह थी, sp2 और sp2, carbon to carbon थी, इस तरह की 6 overlapping हुई है, याद रहे, carbon to carbon, 6 overlapping, sp2, sp2, जिसे 6 sigma bonds बने, अब यह जो overlapping है, यह है, sp2 और s के दरम्यान, sp2 किसका है, carbon का, और s किसका है, hydrogen का, इस तरह की भी, जो overlapping हुई है, वो 6 हुई है, तो यहाँ पर भी यह 6 sigma bonds बने हैं, carbon to hydrogen, अब देखो, 6 sigma bond carbon to carbon है, जो sp2, sp2 overlapping से बने, और 6 sigma bonds हैं, वो है carbon to hydrogen, जो बने हैं, किस overlapping से बना, yes, sp2 और s overlapping से, तो यह 1, 2, 3, 4, 5, और यह 6, यहाँ था clear, यह तो understandable है, अब रहा इस unhabitized orbital का मसला, अब यह तो सारे आपको atoms नजर आ रहे हैं, जिसमें carbon to carbon bond है, और carbon to hydrogen bond है, these are in one plane, means, इनके धरम्यान 120 degree angle है, according to this habitization, now, हम अगला structure बनाएंगे, एक तो आपने यह structure बनाना है, ऐसे यह सारा आपने लिखना ह तो यहाँ तक आप screenshot ले लें, फिर मैं आगे बताता हूं, अब जो data हमारा रह गया, structure को लेके, अब देखो, आपने एक बात जान ली है, कि हमारे पास यह hexagon है, इस तरह से बनी, यह इस तरह से है, यह आप बना लोगे, ठीक है, कुछ इस तरह से, यह थोड़ी बड़ी बन बन गई है, यह ठीक है, इतनी बड़ी बना सकते हैं आप, ठीक है, पेपर में, तो अब यहाँ यह सारे कार्बन हैं, यहाँ, कार्निस पर, और कार्बन से था हार्डोजन, और यह आपको बता चुक हूँ, तो यह तो आगया प्लेन में, ठीक है, यहाँ पे 6 सिगमा बांड कार्बन टू कार्बन है, और 6 सिगमा मांड्स कार्बन टू हार्डोजन है, जो यहाँ पर मैंने शोग नहीं किये, अब, हर कार्बन पे, एक अन हैबिडाइस्ट और्बिटल है, और आपको पता होना चाहिए, जो अन हैबिडाइस्ट और्बिटल होता है, वो अपनी शेप को चेंज नहीं करता यह अपनी शेफ डंबल ही रखेंगे ठीक है यह वारे तो यह च्छे होंगे हर कार्बन पेक होगा तो च्छे कार्बन है तो च्छे अन हैबिडाइज यहां पर आपने और बिटर्स हो हैं वो शो करना है ठीक है उमीद है कि यह आप कर लोगे यह इस तरह से अब यह ओवरलैप करेंगे साइडवे साइडवे बोले तो पाई बॉन्ड बनाने के लिए क्या बनाने के लिए पाई बॉन्ड मैं नीचे करके भी दिखाता हूं आपको यहां पर तो यह आपने बना लिया देखो यह कैसे ओवरलैप करेंगे यहां पर हम इसको थोड़ वाले कौन से हैं? और उपर वाले लोब सिनके कौन से हैं? ठीक है? उनी को पिर आपने ओवरलैप कर वा लेंNe. अब अब ये side way ओभरलैप करके pie bond बनाएंगे. अब उपर वालों को पहले ओवरलैप कर लेंगे ये मैं लाउड नजर आएगा यह तो मैंने बना देखो ना पाइबॉन बेसिकर यह होता है यह अगर प्लेन वाली लाइन है तो पाइबॉन में आदा क्लाउड उपर होता है परपेंडिकुलर ली और आदा नीचे होता है तो यहां पर भी सेम यह सीन है अभी मैंने आदा क्लाउड उपर वाला तो नीचे वाला मैं रेट से बना लेता हूँ यह देखो नीचे वालों को मैं अब आप प्रसमें मिलाता हूँ ऐसे आपने मिलाते जाने यह एक अच्छा सा आपके पास स्ट्रक्शर बिल्ड हो जाएगा तो यूं पाई क्लाउड है देखो बीच में जो ब्लैक ह पाई क्लाउड है जिसको हम आगे चलके रेजोनेंस में सीखेंगे तो फिल हाल के लिए आप ये तो इस तरह से हमारे पास ओवर दी प्लेनर जो स्ट्रक्शर है हेग्जागोन बेंजीन का उसके उपर एक पाई क्लाउड है परपैंडिकुलर इस तरह से यह देखें इस तर क्या यहां से यह बात हमें समझ आई है कि बेंजीन में तीन डबल बॉंड तो नहीं है यह वाला क्लाउड हो गया क्यों क्योंकि अगर हम एक्सरे अनालिसिस को देखें तो सारे कार्बन की जो बॉंड लेंथ है वो आ रही है 1.397 एंग्स्रम यह उसी वक्त ही पोसिबल है जब सारे कार्बन एक जैसा बिहेव करें अगर कहीं पर डबल है कहीं पर सिंगर है तो यह चेंज होती हर कार्बन टू कार्बन लेकिन ऐसा नहीं है दो तरह की बॉंड लैं साती कार्बन टू कार्बन बेंजीन में एक सरे अनालिसिस के इंदर लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो विटमीज कुछ ऐसा सीन चल रहा है ठीक है कि सारे ही कारबन एक ही तरह बिहेव कर रहे हैं एक तो यह इनका प्लेन वाला तो समझ आ गया और जो पाई क्लाउड है वो भी कुछ इस तरह से क्लाउड हम इसको कहेंगे क्या बोलेंगे येस आप इसको बोलेंगे पाई अगर आपको समझ आ गया है तो फिर आपने इसको लाइक जरूर करना है और जिन फ्रेंड्स को इनकी जरूरत है इस लेक्चर की भी जरूरत है उनके साथ ये जरूरत शेयर करना है थैंक यू सो मच अला अफ़िस